संयुक्त राष्ट्र लगभग एक लगभग एक निष्क्रिय निष्क्रिय निकाय बन गया। ठीक है, निकाय बन गया। इसकी समीक्षा करनी, ठीक है। अब <clears throat> कीवर्ड यहाँ जो बनेंगे उनका आधार क्या होगा? समीक्षा करना। समीक्षा करने को आप इंग्लिश में लिखते हैं डिस्कस करना। क्या डिस्कस करना है? अब इसके कीवर्ड्स देखेंगे प्रश्न के क्या है। पहला कीवर्ड क्या है? संयुक्त राष्ट्र, यूएन, क्लियर। और दूसरा क्या है? निष्क्रिय निकाय। <clears throat> निष्क्रिय निकाय का अर्थ है कि जिस स्तर तक, जिस लेवल तक यूएन को एक्टिव या सक्रिय होना चाहिए, जिसके लिए बनाया गया है, जिन उद्देश्यों के लिए यूएन की स्थापना हुई है, क्या उन उद्देश्यों के प्रति वह उतना एक्टिव या सक्रिय है या नहीं है, इसको क्या करना है? डिस्कस करना है। जब अगर यहाँ लिखा रहता आपको आलोचना करनी है, तब आप निगेटिव पक्षों पर जोर देते और कंक्लूजन में एक सकारात्मक कंक्लूजन लिखते या निष्कर्ष लिखते। लिखा है समीक्षा करनी है तो केवल यह बताना है कि कौन कौन से पॉइंट हैं, कौन कौन से बिंदु हैं जहाँ पे हम यह सिद्ध कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं कि यूएन एक इनएक्टिव या निष्क्रिय निकाय या बॉडी है। ठीक है, अब जैसा कल मैंने बताया था, किसी भी प्रश्न के जब आप उत्तर लिखते हैं, अगर इसकी सीमा 250 शब्द है, ज्यादातर ऐसे प्रश्नों की सीमा 250 होती है। जब कोई एक स्पेसिफिक टॉपिक पे पूछेगा, जैसे पूछ लिया कि जीन टेक्नोलॉजी क्या है, या पूछ लिया जीएमओ क्रॉप्स क्या है, तब वो 150 शब्दों का यानी छोटा लघु उत्तरीय प्रश्न होगा। ये विस्तृत उत्तरीय है, यानी इसमें 250 शब्द आपको देने हैं। अब आप जब इसको लिखने के क्रम में जाएँगे तो एक परिचय होगा, ठीक है, परिचय लगभग 50 शब्दों में आप लिखेंगे, किसका? यूएन का। अब यूएन का जब आप परिचय लिखेंगे, अगर आप यूएन का परिचय लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? यूएन या संयुक्त राष्ट्र का जब आप परिचय लिखेंगे तो आप लिखेंगे यूएन क्या है? दो विश्व युद्धों के बाद वैश्विक शांति के लिए, वैश्विक शांति की स्थापना के लिए विभिन्न देशों ने मिलकर एक संगठन बनाया कि अब हम युद्ध जैसी स्थितियों में नहीं जाएँगे और युद्ध से जो नुकसान हुआ जिन देशों का, वहाँ पर पुनर्स्थापना की बात करेंगे। अर्थात जो इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ डैमेज हुआ उसको हम रीस्टेब्लिश करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो आप इसके, जब आप इसका परिचय लिखेंगे तो लिखेंगे यूएन यानी संयुक्त राष्ट्र कब बना संयुक्त राष्ट्र, पहले तो क्या है, क्या है, ठीक है, ये कब बना, ठीक है, ये कब बना और कौन कौन से, कौन कौन सी हिस्ट्री इसकी रही, क्या क्या रहे, क्या क्या सम्मेलन रहे या क्या क्या संधियाँ रही, ठीक है। तो उसमें एक Atlantic charter, Atlantic charter, Atlantic charter महत्वपूर्ण है। 1941 में आपको पता है, 1941 में विश्व युद्ध चल रहा था, क्लियर है। 1941 में द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, ठीक है, सॉरी, 1941 में जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था तो दो धुरी थी, एक तरफ यूके, यूएसए इनका ग्रुप था और दूसरी तरफ इनके खिलाफ कौन लड़ रहा था, एक जापान, जर्मनी और इटली, इनका एक ग्रुप था, ठीक है। इस युद्ध में क्या हुआ, ये लोग जीत गए, ठीक है। जब ये युद्ध 1941 में चल रहा था तब इन्हीं देशों में से कुछ देशों ने अटलांटिक चार्टर पर साइन किया, ठीक है, और बताया इस तरीके की पहल शुरू की कि विश्व शांति के लिए कोई एक संस्था होनी चाहिए जहाँ हम युद्ध में ना हो, या युद्ध जैसी अगर कोई बात आए, दो देशों के बीच कोई विवाद आए, तो वहाँ हम एक समाधान पे आए, ना कि युद्ध करें। अटलांटिक चार्टर के बाद एक यूएन डिक्लेरेशन हुआ, एक यूएन डिक्लेरेशन हुआ, ठीक है। यूएन डिक्लेरेशन 1945, ठीक है। यूएन डिक्लेरेशन 1945 के बाद के द्वारा 1945 में ही संयुक्त राष्ट्र की स्थापना की गई, ठीक। अभी हाल में अगर पूछा जाए तो इसमें कितने देश हैं, 193 मेंबर्स हैं, ठीक। तो आप परिचय में लिखेंगे कि संयुक्त राष्ट्र वैश्विक शांति के लिए स्थापित एक तंत्र या संस्था है। इसकी स्थापना दो विश्व युद्धों के बाद उपजी अशांति की, अशांति की स्थिति को सुधारने के लिए या उससे हुए, अ, जो भी नुकसान है उसकी भरपाई करने के लिए किया गया, ठीक है। ये आपका 50 शब्दों में लगभग हो जाएगा। अब जो मुख्य बात है कि यूएन असफल है, निष्क्रिय है, कैसे, ठीक है।
अब लिखेंगे हम इसमें आगे बिंदु लिखेंगे अलग अलग कि यूएन निष्क्रिय क्यों है, ठीक है। पहली बात तो यूएन की जो संरचना है, यूएन की जो संरचना है वो अलोकतांत्रिक है, अलोकतांत्रिक है, ठीक है। यूएन की जो संरचना है वो अलोकतांत्रिक है। इसका अर्थ यह है कि यूएन के जो सदस्य देश हैं, यूएन के जो सदस्य देश हैं उनमें इक्वलिटी नहीं है, समानता नहीं है, ठीक है, समानता नहीं है। कैसे समानता नहीं है? यूएन का एक पार्ट है यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल। आपको पता है यूएन के छह भाग हैं, कल हमने बताया था, कल जो करंट की क्लास हुई उसमें हमने बताया है। उसमें एक जो सुरक्षा मामले हैं, विश्व में जो सुरक्षा मामले हैं उनको हल करने के लिए एक यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि जो विवाद विवाद समाधान तंत्र है, ठीक है, उसमें यह असफल रहा है। यूएन लगातार विवादों को निपटाने में असफल रहा है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण, हाल ही का उदाहरण, रूस का यूक्रेन के साथ संघर्ष है। क्या रूस यूक्रेन संघर्ष को युद्ध में बदलने से रोक पाया यूएन? नहीं रोक पाया। तो यूएन का, यूएन की फिर यहाँ पे यूएन पे प्रश्न चिन्ह उठेगा कि क्या यूएन अपने उद्देश्यों में सफल हो पा रहा है? क्या विवाद समाधान तंत्र जिसके लिए यूएन की स्थापना की गई, दो देशों के बीच विवाद होगा और उसको ये हल करेगा, युद्ध में स्थितियाँ युद्ध की नहीं आने देगा, तो क्या ऐसा हुआ? नहीं हुआ। रूस और यूक्रेन में युद्ध हो गया, ठीक। हाल ही में अभी आर्मीनिया और अजरबैजान में युद्ध हो गया, ठीक है। आर्मीनिया और अजरबैजान में एक छोटा सा युद्ध हो गया, क्लियर है। तो ये विवाद समाधान तंत्र इसका बहुत ही क्या है, कमजोर है, ठीक, हो गया। अब अगर बात करें तो युद्ध भी, अगर बात करें तो युद्ध दो तरीके से होते हैं। एक होता है गर्म युद्ध, ठीक है, और एक होता है शीत युद्ध, या इसी को कहते हैं भौतिक युद्ध, भौतिक या वास्तविक युद्ध। और ये क्या है, इसको कहते हैं छद्म युद्ध।
ठीक है, उदाहरण के लिए अगर दो लोगों का विवाद हुआ तो एक तो तरीका यह है कि वो छद्म युद्ध, स्यूडो वार, स्यूडो वॉर, क्लियर है। अगर दो लोगों के बीच युद्ध हुआ तो एक तरीका यह है कि वो फिजिकली भिड़ जाएं, हथियार उठा ले, और एक और तरीका है कि वो फिजिकली ना भिड़े लेकिन एक बौद्धिक स्तर पे एक दूसरे से युद्ध करते रहे। इसको क्या कहते हैं? शीत युद्ध। तो दुनिया में, दुनिया में विश्व युद्ध के बाद, दुनिया में विश्व युद्ध जब समाप्त हुए तो दो धड़े बने, एक यूएसए था और दूसरा यूएसएसआर, और ये दोनों शीत युद्ध में जुटे रहे और शीत युद्ध लगभग सत्तर साल तक चलता रहा और इसको यूएन नहीं रोक पाया। तो अगला जो हमारा बिंदु होगा, अगला जो हमारा बिंदु होगा, यह शीत युद्ध रोकने में असफल रहा। यह शीत युद्ध रोकने में असफल रहा यह असफल संस्था रही। क्लियर है? शीत युद्ध रो, रोकने में असफल संस्था रही। चौथे बिंदु की अगर बात करें तो आपको पता है अगर कोई देश, एक शब्द है संप्रभु, आपने पढ़ा होगा, क्या अर्थ है संप्रभु का? सॉवरेन, क्या अर्थ है इसका? ठीक है, बाहरी डिसीजन खुद से ले, okay, sole power, sole power और ऑफ what, of what, किस एरिया में सुपर पावर है? ठीक है, देखिए यहां निर्णय, संप्रभु जो शब्द है इसमें है मेन डिसीजन मेकिंग, निर्णय लेने में वो क्या हो, आजाद हो, और उस पर दो तरीके के दबाव ना हो, बाहरी भी ना हो और आंतरिक भी ना हो। मान लीजिए बाहरी कोई दबाव नहीं है, किसी देश का मुखिया या किसी देश, कोई देश अपने बाहरी दबावों से मुक्त है, लेकिन उसके अंदर कुछ ऐसे व्यक्ति विद्यमान हैं जिनसे उनके निर्णय प्रभावित होते हैं, तो भी वह संप्रभु नहीं कहलाएगा, उसको सॉवरेन नहीं कहेंगे। क्लियर है? तो संप्रभु वह व्यक्ति होता है, वह संस्था या वह राष्ट्र होता है जो निर्णय लेने में ना तो उस पर कोई बाहरी नियंत्रण हो, ना तो उस पर कोई आंतरिक नियंत्रण। क्लियर है? तो जो देश की संप्रभुता है, मान लीजिए कि कोई देश अमेरिका है और अमेरिका ने निर्णय लिया कि हम एक डिसीजन पे आया, हम मान लीजिए रिसोर्स अपना मोबिलाइज करेंगे, अपने संसाधनों को या तेल को, शेल गैस को निकालेंगे, और यूएन वहां पहुंच गया। यूएन ने बोला आप ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि पर्यावरण को हानि है, तो संप्रभुता पर खतरा हुआ। एक और बिंदु हो सकता है कि राष्ट्रीय, राष्ट्रीय संप्रभुता पर क्लियर है? यूएन जब होगा तो रोकेगा हर काम से, हर निर्णय से, तो एक देश की संप्रभुता क्या होगी, कंप्रोमाइज होगी या खतरे में आएगी। तो यह भी एक बिंदु है इसका, ठीक है। आगे आप लिख सकते हैं, आगे आप लिख सकते हैं यूएनएससी में भ्रष्टाचार, यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में भ्रष्टाचार, ठीक है। यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में ऐसा माना जाता है कि बड़ी वित्तीय लेन देनों के पश्चात कोई भी देश किसी निर्णय को वीटो कर देता है, ठीक है, जैसे चाइना लगातार करता है। तो यूएनएससी में भी क्या है, भ्रष्टाचार है या सुधार की आवश्यकता। इस तरह आप और भी बिंदु जोड़ सकते हैं। क्लियर है? पांच काफी हैं डेढ़ सौ शब्दों के लिए। अब अगर बात की जाए निष्कर्ष की, हमेशा आप यूपीएससी का जब आंसर लिखेंगे तो आपका निष्कर्ष आशावान होना चाहिए। निष्कर्ष में, निष्कर्ष जब आप लिखेंगे तो निष्कर्ष में हमेशा यह लिखेंगे कि भले ही यूएन की ये ये बुराइयां रही हूं या भले ही यूएन में यूएन की आलोचना हम उपरोक्त बिंदुओं पर करते रहे हैं, लेकिन फिर भी वैश्विक समुदाय में दो विश्व युद्धों के बाद तीसरे विश्व युद्ध को रोकने में काफी हद तक यूएन सक्षम हुआ है। क्लियर है? या यूएन में भले ही सुधार की आवश्यकता हो, लेकिन फिर भी यूएन का संदर्भ और यूएन की प्रासंगिकता अभी भी बनी हुई है। क्लियर है? इस तरह से आप लिख सकते हैं। ठीक है, इस तरह से आपको एक उत्तर लिखना है, आप लिख के लाइए, मैं चेक करूंगा। क्लियर है? डेली हम एक प्रयास करेंगे, डेली नहीं तो हफ्ते में तीन दिन, दो दिन के बाद उत्तर लिखने की कोशिश करेंगे और हम आपकी सहायता करेंगे। ठीक है, मैं रहूंगा डेली, मैं आपको क्वेश्चन देता ही हूं करंट अफेयर्स सेक्शन में, उसको हम यहाँ पे पूरा डिस्कस करेंगे कि एक उत्तर के मतलब एक हेल्दी आंसर जो होता है, स्वस्थ उत्तर या सटीक उत्तर, वो कैसे लिखा जाना चाहिए, क्या बिंदु है, क्या फ्रेमिंग है, और उसके बाद आप हमें लिख के दिखाएंगे। है पहली चीज तो यूपीएससी ने अपने नोटिफिकेशन में यह कहीं नहीं लिखा है कि आप हेडिंग डालेंगे या नहीं डालेंगे, कहीं नहीं लिखा है। उसने यह भी नहीं लिखा है कि आप इतने शब्दों में ही लिखेंगे। उसने बताया है कि डेढ़ सौ शब्द आउटर लिमिट है, साफ साफ लिखा है नोटिफिकेशन। डेढ़ सौ शब्द क्या है, बाह्य सीमा है, अर्थात डेढ़ सौ से अधिक आपको नहीं लिखना है, डेढ़ सौ के अंदर लिखना है। डेढ़ सौ तक अपने उत्तर को क्या करना है, पूरा करना है, क्योंकि जगह नहीं बचती है। आपको पता है यूपीएससी का जब आप आंसर लिखते हैं या पीसीएस का, तो सेक्शन दिया हुआ होता है। अब उस सेक्शन में आप एक मानक है ना कि उतना ही लिख सकते हैं। अब इस सेक्शन में अगर आप तीन सौ शब्द लिखने चले गए तो इस सेक्शन में आप क्या करेंगे, बहुत घना उत्तर लिख देंगे, साफ नहीं दिखेगा, स्पष्ट नहीं दिखेगा, तो एग्जामिनर के लिए समस्या हो।
इसीलिए यूपीएससी ने यह सीमा निर्धारित की कि आप एक बेहतर उत्तर एक शब्द सीमा में लिखे। इससे आपके अभियोग्यता का भी परीक्षण होता है कि आप कितने एबल हैं किसी चीज को लिखने में, एबिलिटी भी आपकी चेक करता है। तो शब्द आपके क्लियर हैं। अब दूसरी बात, यह कहीं नहीं लिखा है कि आप हेडिंग लिखेंगे कि पैराग्राफ लिखेंगे। तो आप ये कर सकते हैं, सुझाव मेरा ये है कि अगर आप, अगर आप 20 प्रश्नों के उत्तर लिख रहे हैं, ठीक है, और 20 प्रश्नों में आप क्या कर सकते हैं, प्रश्न के डिमांड या मांग के हिसाब से कुछ जगह पर पॉइंट्स, बुलेट्स का यूज कर सकते हैं, 1 2 3। आप डायग्राम यूज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कोई हेडिंग इंपॉर्टेंट है, आप हेडिंग लिख सकते हैं, लोग लिखते हैं। हेडिंग से बचा इसलिए जाता है कि जब आप हेडिंग लिख देते हैं तो हेडिंग के अंदर का कंटेंट जो है उससे आप बंध जाते हैं, आपकी सीमा हो। अगर आपने कोई हेडिंग लिख दी तो आपको वही लिखना है, फिर आपके उत्तर की क्वालिटी डाउन हो जाएगी, क्योंकि उत्तर आपका क्या होना चाहिए, मल्टी डायमेंशनल होना चाहिए, उसमें बहुआयाम होने चाहिए। मल्टी डायमेंशनल आंसर लिखने के लिए आपको हेडिंग से मुक्त होना पड़ेगा, हेडिंग से स्वतंत्र होना पड़ेगा। अगर आप हेडिंग डाल देंगे तो आपको फिर वही बिंदु लगातार उसमें लिखना पड़ेगा। तो हेडिंग डालने से भी फायदा है, नहीं भी डालने से फायदा है। प्रश्न का चरित्र या नेचर कैसा है उसके हिसाब से आप लिखेंगे। कुछ प्रश्न है जहाँ हेडिंग डालनी है आपको। अगर सीधे लिख दिया कि यूएन की आलोचना के कुछ बिंदु बताइए, तो यूएन का परिचय देंगे, यूएन की आलोचना हेडिंग डालेंगे और बिंदु लिख देंगे। प्रश्न की डिमांड ये है, यहां पर तो ऐसी कोई डिमांड है नहीं, यहां पे आप लोगों को हेडिंग नहीं डालनी। जो प्रश्न हेडिंग वाले होंगे मैं करा दूंगा। हाँ, परिचय में आप, हाँ, पहला जो सेक्शन होगा उसमें आप इंट्रोडक्शन लिख दीजिए, पहला पैराग्राफ इंट्रोडक्शन लिख दीजिए, दूसरा पैराग्राफ आप बॉडी लिख दीजिए, तीसरा पैराग्राफ आप निष्कर्ष लिख दीजिए। क्लियर है? हम्म, हम्म। हाँ बिल्कुल, पॉइंट जितना अच्छा, जितने ज्यादा आप पॉइंट्स लिखेंगे उतने बेहतर आपको मार्क्स मिलेंगे। आप अगर टॉपर्स की कॉपी देखेंगे तो वो पॉइंट्स में लिखते हैं। अगर आप पॉइंट्स में नहीं लिखेंगे तो आप अच्छा उत्तर भी नहीं लिख पाएंगे। पॉइंट्स लिख सकते हैं, हेडिंग नहीं डालनी। हेडिंग डालने पे आप बंध जाएंगे। या तो आप इतनी हेडिंग्स डालें, उसका तरीका यह है कि आप लिखें पॉइंट्स में, उसमें जो बुल, उसमें जो मेन पॉइंट है जिसको आप हेडिंग बनाना चाह रहे हैं उसको आप अंडरलाइन कर दें या हाईलाइट कर दें, अंडरलाइन कर दें। अंडरलाइनिंग करते ही जब आप अंडरलाइन कर देंगे तो समझ जाएगा एग्जामिनर कि आप उसको हेडिंग बनाना चाह रहे हैं। हेडिंग से आपको बचना है, ये हिदायत है, लेकिन ऐसा नहीं कि हेडिंग डालनी ही नहीं, ये कहीं नोटिफिकेशन में नहीं लिखा। नोटिफिकेशन में यह लिखा है कि आपसे एक संतुलित और बेहतर उत्तर की अपेक्षा है आयोग को, और वैसा आप उत्तर लिखिए। एक शब्द सीमा है डेढ़ सौ या ढाई सौ, उसके बाहर मत जाइए, क्योंकि उसके बाहर अगर जाएंगे तो फिर कॉपी देखने लायक नहीं रहेगी, क्योंकि अब आप इतने ही स्पेस में चार सौ शब्द लिख देंगे, छोटा छोटा हो जाएगा, डेंसिटी बढ़ जाएगी। तो क्वालिटी के लिए वो किया गया है, ठीक है।
अब हम फिर कल भी एक प्रश्न लाएँगे, कल नहीं तो परसों लाएँगे, मतलब हफ्ते में टारगेट करेंगे तीन से पांच प्रश्न यहाँ पे सॉल्व करेंगे। आप लोग भी लिखिए, क्योंकि देखिए ये पूरी परीक्षा राइटिंग की परीक्षा है। जब तक आप मेंस राइटिंग नहीं करेंगे आप इस परीक्षा में नंबर नहीं पाएंगे। प्री के मार्क्स तो जुड़ते नहीं है, जो है आपका इंटरव्यू का मार्क्स है, और जो मेजर पार्ट है वो क्या है, मेंस में लिखित परीक्षा है। आप डे वन से अगर लिखना प्रारंभ नहीं करेंगे, प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तो आप डी डे पे कुछ नहीं कर पाएंगे। जो मेन आपका दिन है, मेंस लिखने वाला दिन है, कुछ नहीं कर पाएंगे आप वहां। तो प्रैक्टिस आज से स्टार्ट करिए, डेली लिखिए, और भी उत्तर लिख के लाइए, यहां मैं रहता हूं मुझसे चेक कराइए, उस पर भेजिए टेलीग्राम पे, हम आपको, हाँ टेलीग्राम पे भेजिए, कोई दिक्कत नहीं। उत्तर लिखिए, फोटो खींचिए, टेलीग्राम पे भेजिए, उसको मैं चेक करूंगा। चैनल है, चैनल मैं शेयर कर दूंगा और सागर सर कर देंगे, मुझे पता नहीं है लेकिन है ना चैनल है, उस पर उत्तर लिखते भेजते भी हैं बच्चे, ठीक है। बाकी आप लोग जो करंट की क्लास है, हिंदी में मैं लेता हूं, इंग्लिश में रविकांत सर, आप लोग दोनों मीडियम वाले क्लास लीजिए, उसका नोट्स बनाइए, डेली उसमें क्वेश्चन आता है। मैं तो एक पीटी का भी क्वेश्चन देता हूं, डेली मैं एक पीटी का भी क्वेश्चन देता हूं, ठीक है, उसको सॉल्व करिए। चलिए ठीक।